हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। बच्चों, ऑलमोस्ट 2023 में जितने प्री एग्जाम आपने दिए, अब सबका रिजल्ट आ चुका है और सबके मार्क्स भी आपको पता चल चुके हैं। तो अभी ना बहुत सारे लोग एक के मन में एक सवाल चल रहा है कि सर 2023 में हमने काफी सारे प्री एग्जाम दिए, हमारा तो प्री भी क्लियर नहीं हुआ, तो क्या 2024 को Target करें या ना करें? इस पर आज हम वीडियो करने वाले। साथ ही साथ जो बच्चे नए हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, उनको 2024 में अगर तैयारी करनी है तो वो कैसे करें। तो आज चारों लोग हम बताएंगे आपको कि अगर आप फेल हो रहे हो प्री एग्जाम में खासतौर पे, तो कुछ कमियां हैं। इंग्लिश में क्या कमियां है विशाल सर बताएंगे, मैथ्स में क्या है मैं बताऊंगा, रीजनिंग में क्या कमी रह गई है आ, पुनीत सर बताएंगे, और जो लोग मेंस में भी फेल हो रहे हैं तो अभिजीत सर हेल्प करेंगे कि भाई मेंस में आप लोग कहाँ पे दिक्कत आ रही है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को। प्री एग्जाम काफी लोग जब देते हैं तो एक समस्या सबसे ज्यादा रहती है बच्चों को कि यार हमारे ना नंबर नहीं आ रहे हैं सर, हम तो 25-30 नंबर ही लेके आ पा रहे हैं, 24 में क्या करेंगे, कैसे करेंगे, डायरेक्शन नहीं मिल पा रही है, हम तो एक बार फाउंडेशन भी पढ़ चुके हैं, क्लास भी कर चुके हैं। तो इस समय ना बच्चा बहुत डिमोटिवेट है, उसको समझ ही नहीं आ रहा है करना क्या है। तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। सर पहले आप शुरू करेंगे, आइए।
बिल्कुल। दोस्तों है क्या कि जैसे इंग्लिश में ना, मैं आपको स्पेशली बताता हूं, आपने ये नोटिस किया होगा कि जैसे ग्रामर को आपने पढ़ लिया, नाउन प्रोनाउन एडजेक्टिव एडवर्ब, आपको उसके रूल भी आते होंगे, लेकिन जब उन एरर डिटेक्शन को अगर आप पूरा सब एक साथ करके देखे हो, देखते देखो ना कंबाइंड फॉर्म में, तो आपको ये नहीं समझ में आता होगा कि इनका इस्तेमाल कैसे करें, आप वहां भूल जाते हैं। जैसे कि आपको मालूम है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करते ऐसे हैं, वो तो ठीक है, लेकिन रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में स्कोर करने के लिए आपकी एबिलिटी इंप्रूव होना जरूरी है। वो तो तब होगी जब जितनी ज्यादा प्रैक्टिस होगी। ये बिल्कुल वैसे ही बात है कि जैसे कि कोई एक निशाना लगाने वाला व्यक्ति है और उसके हाथ में गन है, तो निशाने वाला लगाने वाला व्यक्ति हाथ में गन है, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेगा उतने ज्यादा उसके चांसेस बढ़ते हैं कि जो उसका Target है उस Target पे जाकर ही उसकी गोली लगे, है ना। अगर प्रैक्टिस कम, उसे पता तो है कि मुझे ऐसे करना है, पता तो है मुझे यहां देखना, पता तो है ऐसे करके मुझे गोली चलानी है, लेकिन जब तक जितनी प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक वो सही Target पे नहीं पहुंच पाएगा। और आप सबके साथ भी यही है। तो जितने भी बच्चे हमारे हैं जो कि लगता है कि मैं पढ़ तो चुका हूं but I need more practice, तो आपकी प्रैक्टिस के लिए दोस्तों हम चारों टीचर्स की एक Repeater बैच कर शुरू किया है, जिसका एक ही है, वो है प्रैक्टिस करना, और जिसकी शुरुआत है 22 फरवरी से, यानी अभी भी आपके पास अच्छा खासा समय है और इस अच्छे खासे समय को आप इस्तेमाल कर सकते हो। 22 फरवरी से मैं स्पेशली इंग्लिश जब कराऊंगा ना, तो उस क्लास में पूरा आपको यह बताऊंगा कि हर एक टॉपिक, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो खूब सारी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस होगी, एरर डिटेक्शन तो खूब सारी उसकी प्रैक्टिस होगी, पैराजंबल की क्वेश्चंस तो खूब सारी उसकी प्रैक्टिस होगी। We need practice. आपको पता है how to go there, but आपको ये नहीं पता कि वहां जाना है स्पीड से कैसे जाना है, आंख बंद करके भी कैसे जाना है, उसके लिए आप।
अच्छी होगी। और इंग्लिश के लिए यही तरीका है, तो आप Repeater बैच को ज्वाइन कीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में चारों टीचर्स की क्लास मिल जाएगी। मैं पढ़ा रहा हूं दोस्तों सुबह नौ बजे। ये है उन स्टूडेंट्स के लिए जो Repeater है। तो जो बिल्कुल नए हैं उनको तो बेसिक से पढ़ना है, तो बेसिक से पढ़ने के लिए दोस्तों हम चारों टीचर्स का फाउंडेशन क्लास चलती है, वहां बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाता है। इतना बेसिक से पढ़ाया जाता है, एग्जाम्पल देता हूं इंग्लिश को दोस्तों, मैं ये देखता हूं कि आपकी बहुत सारी चीजें स्कूल टाइम पर आपको पढ़नी चाहिए, लेकिन अगर आप नहीं पढ़ पाए उसे स्कूल टाइम पर, तो चिंता मत करिए, मैंने एक बेसिक इंग्लिश की किताब बनाई है। वो किताब दोस्तों मैं आप सबको देता हूं, एक बार आप क्लास में आइए ताकि आप उस किताब को पढ़ें, ताकि स्कूल लेवल पे पढ़ने वाली जो चीजें हैं वो चीजें आपको पता रहें, वो पता रहेंगी तो दोस्तों आप स्कोर भी कर पाएंगे। तो इस लेवल से मैं आपको उठा के लेकर आता हूं। तो फाउंडेशन पढ़ना है तो फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कीजिएगा, और अगर Repeater पढ़ना है तो Repeater बैच को ज्वाइन कीजिएगा। और इन सारे बैचेस को ज्वाइन करने का बस एक ही तरीका, एक क्लिक पर आप सारे बैचेस मिल जाएंगे, वो अभी आपको एंड में हम लोग दोस्तों बताएंगे, है ना। सर आ जाइए, मैथ्स बताइए।
हाँ, देखिए बच्चों क्या होता है ना, मैथ्स में जितने भी बच्चे फेल होते हैं, थोड़ा समझते हैं कि मैथ्स में फेल होने का रीजन क्या होता है।
हाँ।
जब हम पहली बार किसी चैप्टर को पढ़ते हैं तो हमें वो चैप्टर समझ में आता है।
हाँ।
काफी सारे लोग ये गलती करते हैं कि सर मान लीजिए उन्होंने नंबर सीरीज पढ़ा तो वो कहते हैं हाँ सर समझ में आ गया।
हाँ।
अब एग्जाम का एक क्राइटेरिया है कि आपको 20 मिनट में मैक्सिमम सवाल करने हैं, तो आपको समझने के साथ साथ एक प्रैक्टिस भी आपको चाहिए।
सही बात।
तो प्रैक्टिस कई बार बच्चों की उतनी अच्छी नहीं होती, वो प्रैक्टिस कर ही नहीं पाते। उन्होंने एक फाउंडेशन पढ़ लिया, उनको लगता है हाँ ये चीज तो मैंने सीख ली है। सीखना समझना अलग बात है, उस पर ऐसी प्रैक्टिस लेके आना कि उसको बहुत कम समय बना पाओ दूसरी बात है।
एग्जैक्टली।
तो अगर मैं आपको बताऊं, देखिए इस बार मैंने भी प्लान यही किया था कि जो 2024 में Target कर रहे हैं, जिनका प्री एग्जाम क्वालिफाई नहीं हुआ, वो क्या करिए, एक मेरे Repeater के साथ ज्वाइन कीजिए। जो मेरा Repeater बैच होने वाला है उसमें मैं बताता हूं कि मैं क्या खास करने वाला हूं। हम लोग इस पे दो चीजों पे ज्यादा फोकस करने वाले हैं। दो चीजें कौन-कौन सी हैं वो? सबसे पहली चीज है हमारी अर्थमेटिक और डीआई। और अर्थमेटिक को भी इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, चैप्टर वाइज कर रहे हैं। जैसे एग्जांपल के लिए बताता हूं सर मैं आपको कि जैसे आपने पिछले साल फाउंडेशन पढ़ा मेरे साथ और आपने परसेंटेज सीख लिया और आपका Pre Clear ही नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
अब आपके मन में सवाल होगा मैं करूं क्या 2024 में? तो मैं क्या कर रहा हूं, आपको बोल रहा हूं कि आप आओ परसेंटेज के ना मेरे साथ 30 क्वेश्चन करो, क्लास 1, क्लास 2 और क्लास 3। ये वो सवाल हैं जो हर बार Pre में आते हैं। तो इसमें मैं आपको क्या करूंगा, अप्रोचेस बताऊंगा कि देखो आपकी अप्रोच अलग है, मेरी अप्रोच अलग है, हमें अप्रोचेस पे काम करना है। तो दो यस 2024 में जो मेन गेम होने वाला है आपके लिए बच्चों वो है अप्रोच, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, समझ में चीजें आ रही हैं, लेकिन आपकी जो अप्रोच है ना वो उतनी कारगर नहीं जिससे क्वेश्चन बन पा रहा है, इसलिए आपके अटेम्प्ट बड़े कम रह जा रहे हैं।
ताकि कम टाइम में स्कोर कर पाए।
तो पहला काम आपको क्या सीखना है 2024 में, अप्रोच। मैं उनकी बात कर रहा हूं जो पुराने बच्चे हैं, इसीलिए हाँ जी, इसीलिए जिनके उनके लिए हम Repeater लेके आए, वरना हम ही बोलते कि आप फाउंडेशन, क्योंकि उनको दोबारा फाउंडेशन पढ़ाने का कोई गेम नहीं है।
बेसिक जिन्हें आता है।
आप सीख चुके हो, समझ चुके हो, आप आओ अपने हर एक चैप्टर की अप्रोच पे काम करो। जब आप आओगे ना, जैसे अर्थमेटिक पे आप आओगे, मैंने कहा परसेंटेज के आपको मैंने 3 क्लासेस प्रोवाइड करी एग्जांपल के लिए, मैंने 100 क्वेश्चन करा दिए।
इसके बाद सर मैं आपको ना परसेंटेज की वर्कशीट और दे दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए। जब ये काम आप कर लोगे तो आपका एक चैप्टर ना अच्छा हो जाएगा। अब आपको महसूस होगा कि हाँ यार सर सही कह रहे हो, आपकी परसेंटेज में ना मुझे चीजें क्लिक करने लगी हैं। मल्टीपल टाइम्स आप इसकी प्रैक्टिस करोगे, धीरे धीरे एक एक करके हम सारे चैप्टर को कवर करेंगे, हमें महसूस होगा अर्थमेटिक अब हमें समझ आने लगा है, हमारा बनने लगा है। तो इस तरीके से हम चलेंगे। और दूसरा सेगमेंट होगा हमारा डीआई का। तो डीआई में भी वेरिएशन, कितने तरह की डीआई बन सकती है, चाहे वो वेरिएबल के साथ Pre में आ जाए, कंडीशन लगा दूं, कुछ ऐसे क्वेश्चनों को बड़ा कर दूं, उसकी अप्रोच क्या होगी वो हम सीखेंगे। और मैं सभी को रिकमेंड करूंगा जो पुराने बच्चे हैं वो इसमें आए। इस वीडियो को जो देख रहा है, अगर कोई नया बच्चा है उसको लग रहा होगा सर फिर मैं क्या करूं, चलो मैं तो पुराना नहीं, मैं तो नया हूं। दो काम, अगर आप नए बच्चे हो तो आप एनरोल कर लीजिएगा Banker Foundation Batch में, क्योंकि ये एक फाउंडेशन बैच है, ये कंपलसरी है बेटा आपके लिए है। तो Banker Foundation Batch 2024 का, इसमें आप एनरोल कर लीजिएगा। और अगर आप ओल्ड हैं तो आप इसमें कर लेंगे Repeater में। अच्छा दूसरी बात सर, बस एक मिनट, हाँ। दूसरी बात, आपको अलग-अलग इसके लिए पे नहीं करना, ये वन सब्सक्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। वो सब्सक्रिप्शन कैसे बाय करना है वो अभी हम आपको बताएंगे, पहले आप रीजनिंग और जीए का समझ लीजिए। सर आइए।
दोस्तों अरुण सर की बात को ही आगे बढ़ाता हूं मैं। देखिए, जैसे कि हम लोगों ने टाइटल में ही बता रखा है आपको कि अगर आपके Pre नहीं निकले हैं तो इसका मतलब है आपको पता तो है कि चीजें क्या होती हैं, बैंक में क्या आता है, सिलेबस क्या है, पर कहीं ना कहीं कोई कमी रह रही है जिसकी वजह से आप लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे, आपके एग्जाम क्रैक नहीं हो रहे हैं। दूसरे वो बच्चे जो बिल्कुल नए हैं, जिनको अभी इनिशिएट लेना शुरू किया है कि चलो हमें भी बैंकिंग सेक्टर में अपना करियर बनाना है। हर साल लाखों लोग कोशिश करते हैं बैंकिंग सेक्टर में आने की, सफल कुछ ही होते हैं, रीजन वैकेंसी लिमिटेड है। पर कहीं ना कहीं एक चीज है जो हर एक की राह में आसानी कर सकती है, वो है स्ट्रेटेजी और प्लानिंग। तो सबसे पहले आपको अगर आप यहां पर, जैसे सर ने बताया Repeater और दूसरे बच्चों के लिए, फाउंडेशन वाले बच्चों के लिए, मैं यहां पर बताना चाह रहा हूं, अगर आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपको पता है Pre क्या होता है, मेंस क्या होता है, तो हम लोगों ने आपके लिए 22 तारीख से, जो कि आने वाली है, अच्छी बात यह है 22 तारीख अभी आने वाली है, तो ये स्टार्ट होगा 22 तारीख से। 22 तारीख से ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फेब से हम चारों लोग आपके लिए लेकर आ रहे हैं Repeater बैच। अब ये Repeater बैच का मतलब है जो आपकी कमियां हैं उसको दूर करना। देखिए आपको पता है सिलेबस क्या होता है, आपको पता है इन चीजों में आता क्या है, चाहे मैथ की बात कर ले, रीजनिंग की बात कर ले, इंग्लिश, आपने पढ़ा था पर आप ना कि सफलता नहीं मिली। वो सफलता ना मिलने की वजह इसमें दूर करेंगे हम लोग उन पॉइंट्स पर बात करके, उन टॉपिक पर बात करके जो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, जो एग्जाम में सबसे ज्यादा गलती करवाते हैं, जिससे कि आपकी जो गलती मिस्टेक्स है उनको दूर कर सके। दूसरा, अगर ये ये क्लास आप करते हो रीजनिंग इंग्लिश मैथ जीए की, तो हम लोग आपकी पकड़ बना देंगे उन चीजों पर जो ज्यादा एग्जाम में एग्जाम में मार्क्स की वैल्यू रखती हैं। जैसे कि रीजनिंग की बात करूं तो पजल, पजल को और डेप्थ में यहां लेकर चलेंगे, लेकिन उन पजल पर बात करेंगे जो प्री और मेंस में पूछी जाती हैं। इसके अलावा अगर आप पहली बार पढ़ना चाह रहे हैं और आप अपना करियर बनाना चाह रहे हैं, आप यूट्यूब पर पढ़ते हैं या कहीं पर भी पढ़ते हैं और आपका मन है क्लास ज्वाइन करने का फाउंडेशन, तो सबसे पहले जो फाउंडेशन 2024 के लिए जो गलती बच्चा करता है वो मैं आपको बताता हूं, जो आपको नहीं करनी है। जब मैं रीजनिंग पढ़ाता हूं तो बच्चे को, जब बच्चा नया होता है तो उसको लगता है कि अच्छा सर हमने इनइक्वालिटी पढ़ लिया, और वो फोकस करने लगता है स्पीड पर, और हम ये चीजें भूल जाते हैं कि स्पीड आती है बाय डिफॉल्ट प्रैक्टिस करते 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 करते। जब आप क्लास करने आए, जब कभी भी आप कॉन्सेप्ट पढ़ने आए तो स्पीड के पीछे ना भागे, पहले आप सीखे कॉन्सेप्ट। बच्चे को लगता है मैं आ गया हूं, बैंकिंग की तैयारी कर रहा हूं और आते ही मैं स्पीड पर काम करने लगूंगा, जिस चक्कर में वो उतना फोकस, उतना कंसंट्रेशन नहीं कर पाता जो एग्जाम के लिए और कॉन्सेप्ट के लिए सीखने के लिए जरूरी है। तो ये आपने मिस्टेक क्या करी कि आपने फोकस कर दिया जो बाद में फोकस होना था। ये स्पीड वाला काम हमारा और आपका मिलके होता है, ये प्रैक्टिस का काम है जो लगातार कंटिन्यूअस मेहनत से किया जाता है। तो इस पर सेकेंडरी जाना है, पहले जाना है कॉन्सेप्ट पर, कॉन्सेप्ट के बाद सेकंड चीज होती है एक्यूरेसी। तो पहले कॉन्सेप्ट, दूसरी एक्यूरेसी। कॉन्सेप्ट एक्यूरेसी जब आपने सीख ली, आपने क्वेश्चंस लगा लिए, चाहे वो, अ, हमारे साथ प्रैक्टिस करके लगाए या बुक से लगाए या वर्कशीट से लगाए, जहां से भी आपने लगाए, आपने प्रैक्टिस की, कॉन्सेप्ट किया, एक्यूरेसी की, कॉन्सेप्ट से एक्यूरेसी आई। एक्यूरेसी के समय आप स्पीड पर फोकस नहीं करेंगे। जब आपको ये श्योरिटी हो जाए हंड्रेड परसेंट कि यार ये ऐसा टॉपिक है जिसमें कोई भी क्वेश्चन हो, हो सकता है मैं ज्यादा समय लूं, मतलब आप लोग कोई भी टॉपिक कर रहे हो, हो सकता ज्यादा समय लें, बाकी बच्चे पता लगा चालीस सेकंड में कोई क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको दो डेढ़ मिनट लग रहा हो, एक मिनट लग रहा हो, लेकिन जब आप यहां श्योर हो जाएंगे कॉन्सेप्ट और एक्यूरेसी के बाद, तब आप हमारे साथ मिलकर स्पीड पर काम करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये तीसरा काम होता है जो बच्चे जनरली आते ही कोशिश करते हैं सर स्पीड नहीं आ रही, अरे भाई कल तो पढ़ना आपने शुरू किया, अभी आपको स्पीड के ऊपर जा रहे हैं। और ये गलती वो लोग भी करते हैं जो, जो 2023 में प्री निकालने में समर्थ नहीं हो पाए। रीजन, स्पीड तो सर आपकी थी, काफी बच्चे के साथ हम लोग डील करते हैं, वो कहते हैं सर स्पीड भी अच्छी थी, तैयारी भी पूरी थी, लेकिन पेपर नहीं निकला। वो पेपर नहीं निकला आपके इस सेकंड पॉइंट की वजह से, जो है एक्यूरेसी। आपकी स्पीड अच्छी थी लेकिन आपने एक्यूरेसी पर ध्यान नहीं दिया, तो पांच में से एक गलत हुआ, माइनस में नेगेटिव मार्किंग और गई, फिर कोई पांच क्वेश्चन है उसमें एक गलत हुआ, फिर नेगेटिव मार्किंग और गई, और ओवरऑल आप कहीं ना कहीं नेगेटिव ज्यादा हो गए। सही है दोस्तों, तो ये है जो आपको ध्यान देना है। अब चलते हैं जीए की तरफ। अभिजीत सर।
सो दोस्तों, जो हमारा मेन मुद्दा आज का है वो ये है कि आपने।
इस साल तैयारी की और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, तो ऐसे क्या सॉफ्ट स्किल्स हैं, ऐसे कौन से पॉइंट हैं जो आपको हम दिखा सकते हैं, सिखा सकते हैं, जिससे आपको एज मिल जाए। एज का मतलब होता है दोस्तों दूसरों से कैसे आप अलग हो सकते हैं, ठीक। सो, दोस्तों अगर मैं बात करूं पूरे एग्जाम पैटर्न की तो आपको पता है कि Pre के एग्जाम्स होते हैं, मेंस एग्जाम होते हैं। अगर हम पीओ लेवल की बात करें उसमें इंटरव्यू भी होता है, क्लरिकल में इंटरव्यू आपका नहीं होता है। क्वांट, इंग्लिश और रीजनिंग के बारे में सारे फैकल्टीज ने, एजुकेटर्स ने आपको बता दिया कैसे आपको पढ़ना होता है दोस्तों। अब मैं लास्ट जीए की बात करूंगा और दोस्तों जीए में हम बात कर पाएंगे तभी जब आपका Pre क्वालिफाई हो जाता है, ठीक। लेकिन दोस्तों जनरल अवेयरनेस के बारे में थोड़ी बात हमें समझनी पड़ेगी। जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर आप क्लरिकल की दोस्तों बात करते हैं तो क्लरिकल में आपकी जीए आती है चालीस नंबर की आती है, पचास नंबर की आती है सॉरी। और अगर हम पीओ की बात करते हैं तो आपकी जीए जो होती है वो आपकी चालीस नंबर की आती है, ठीक है। सबसे पहले आपको कट ऑफ देखना चाहिए, मतलब पिछले दो साल तीन साल में कट ऑफ में क्या चल रहा है। अगर हम मेंस की बात करते हैं तो कितने कट ऑफ पिटा गई है मैथ में, रीजनिंग में, इंग्लिश में और जीए में, और फिर उसके बाद ओवरऑल कट ऑफ कितनी गई है। मैक्सिमम टाइम दोस्तों आप पाएंगे कि जो जीए कट ऑफ होती है वो मैथ और रीजनिंग से भी कम जाती है, इंग्लिश से कम जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल इस बार ग्रामीण बैंक की बात करें, एक नंबर कट ऑफ गई है, एक नंबर डेढ़ नंबर कट ऑफ दो गई है दोस्तों। तो ये इतना कट ऑफ कम क्यों जाता है? क्योंकि गाइस एक बात आपको समझना चाहिए कि जीए का पैटर्न बड़ा चेंज हो गया है। ये पैटर्न चेंज इसलिए हो गया दोस्तों कि अब आपके एग्जाम में वन लाइनर क्वेश्चन नहीं बनते हैं। अब जो आपके एग्जामिनर है दोस्तों वो थोड़ा जीए की बात करें तो काफी डीप में क्वेश्चन पूछते हैं और क्वेश्चन पूछते हैं स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछते हैं। अगर आप बैंक एग्जाम की बात करें दोस्तों, करंट अफेयर्स का लेवल जो है, अगर हम ग्रेजुएशन लेवल की बात करते हैं तो यूपीएससी छोड़ दीजिए तो किसी भी एग्जाम से कंपेरिजन करेंगे तो सबसे टफ एग्जाम का बैंकिंग का हो गया जीए का इस समय। तो आपको पहले ये समझना पड़ेगा कि अगर हम ये सोचें कि Pre एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद अगर हम मेंस में हमको टाइम मिलता है, और टाइम कितना मिलता है दोस्तों, टाइम मिलता है हमको फॉर एग्जांपल एक मंथ। अगर एक मंथ में हम कर लेंगे तो ये आप गलत सोच रहे हो क्यों? क्या क्वेश्चन ये है कि एक मंथ में नहीं हो पाएगा? एक मंथ में हो सकता है, लेकिन दोस्तों आप अपने दिल से पूछेगा, तैयारी आप तब करते हो जब Pre के रिजल्ट आ जाते हैं तब। तो Pre के रिजल्ट आने में दोस्तों एग्जाम के बाद आप मान लो फिफ्टीन डेज ट्वेंटी डेज लग जाते हैं। अब पंद्रह दिन आपने और खराब कर दिया, अब बचा आपका टेन फिफ्टीन डेज, तो उसमें आप क्या तैयारी कर पाएंगे? State Bank of India clerical अभी हुआ, मैक्सिमम बच्चों ने जब मार्क्स जब रिजल्ट आ गए उनके तो टेन डेज हुए थे। अब टेन डेज में उन्हें तैयारी करनी है, ये पूछना था कैसे करें। तो कहने का मतलब क्या है, सबको पहले से रेडी होना चाहिए। मेरे ख्याल से ये क्वांट, रीजनिंग, इंग्लिश जी सबके लिए आपको पहले से अपना सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए, प्रॉपर रिवीजन करना चाहिए, और जब एग्जाम आए तो that time पर आपको पूरा पॉलिश होना चाहिए ताकि एग्जाम दीजिए, क्वालिफाई की सिलेक्शन लीजिए। एक बात आपके माइंडसेट में ये होना चाहिए कि आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, सिलेक्शन लेना है, आपको पहले Pre एग्जाम देना है, फिर मेंस देना है, उसके बाद आप एक्सपेरिमेंट करके नहीं आए, एक्सपेरिमेंट के लिए टाइम बचा ही नहीं है आपके पास।
तो मेरा मानना यह दोस्तों कि जिस दिन आप तैयारी करने के लिए आते हैं उसी दिन से आपको करंट अफेयर्स को एक टाइम देना चाहिए, बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस का सिलेबस कंप्लीट करना चाहिए और जब मेंस एग्जाम आए तो आपको अपने आप को पॉलिश कर लेना चाहिए। यही एग्जाम में सिलेक्शन का बस एकमात्र मूल मंत्र है। सर तो यहाँ मेरी बात खत्म होती है।
दोस्तों ये आप लोगों को हम चारों लोगों ने बता दिया कि कैसे आपको पढ़ना है, किस क्लास में पढ़ना है। नाउ द पॉइंट इज कि कैसे हमें एक्सेस मिलेगा इन क्लासेस का। तो उसके लिए आप लोगों को Unacademy पर प्लस का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। एक बार आप Unacademy पर प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो ये सारी के सारे बैचेस, भले अभी ये दो बैचेस हो एंड अपकमिंग जितनी, जैसे फॉर एग्जांपल एक साल का सब्सक्रिप्शन लेंगे तो अपकमिंग एक साल में जितनी भी क्लासेस, जितने भी बैचेस आएंगे सारे आप एक्सेस कर पाएंगे, फिर वो आपके लिए सारे फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएंगे। तो आप सब्सक्रिप्शन कैसे लेते हैं मैं वो दिखा देता हूं। उसके लिए आप क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक लगा हुआ, सीधा टैप करेंगे और आप सीधा Unacademy पर इधर आ जाएंगे। जैसे Unacademy पर सब्सक्रिप्शन प्लान पे हम टैप करके आते हैं तो आप सीधा इस पेज पर आएंगे। आप यहाँ क्या करना, ये प्लस के सब्सक्रिप्शन को टैप करेंगे। यहाँ टैप करने पर आपको दिख जाएगा अभी 20% का ऑफ अभी चल रहा है और ये आपका 21 फरवरी तक ऑफर है। इसका 22 को अपना बैच शुरू हो रहा है, ये 21 फरवरी तक ऑफर है। और इसमें देखो बेनिफिट क्या हो रहा है, अगर आप 12 महीने का सब्सक्रिप्शन प्लान लेंगे तो 2 महीने आपको और एक्स्ट्रा मिल जाएगा और 24 महीने का लेंगे तो 4 एक्स्ट्रा मिल जाएगा। तो आप सारे के सारे बच्चों के लिए रिकमेंडेशन है कि आप 12 महीने का सब्सक्रिप्शन प्लान चूज करेंगे, ऐसे करके ये चूज करेंगे। अभी लेकिन फीस आपको ज्यादा दिख रही होगी, 20% ऑफ तब होगा। यहां लिखा होगा हैव अ रेफरल कोड, आप यहाँ रेफरल कोड में लिखना ए वी पी, आप ए वी पी लिखेंगे, ए वी पी लिखकर आप अप्लाई करेंगे और अप्लाई करते ही देखिए फी कम हो जाएगी। फी आपकी 4959, नहीं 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 तो 24 महीने की, सॉरी, ये फी आपकी ये हो जाएगी 4159, ये 12 महीने की फी हो जाएगी और इसमें 2 महीने एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, यानी कि 14 महीने मिल रहे हैं। एंड दैट इज सफिशिएंट, ये आपके लिए बिल्कुल ठीक है। इसका आप इस्तेमाल करेंगे, प्रोसीड टू पे करके आप इसे पे कर देंगे और आपका दोस्तों डिस्काउंट प्राइस ऐसे मिल जाएगा। इसका बेनिफिट उठाइए दोस्तों। सभी टीचर्स की टाइमिंग दोस्तों मैं यहाँ लिख देता हूं एक बार और आप सारे के सारे बच्चे से देख लीजिएगा। कोई समस्या आए, दिक्कत आए, मेरे को बता देना, तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप ही के लिए हम Repeater के लिए लिख दे रहे हैं, तो रिपीटर्स बैच जो है अपने पास है ना, तो इसमें लिखते हैं सबसे पहले दोस्तों इंग्लिश है सुबह 9 बजे 9, फिर उसके बाद जीए है 11:30 पर, 11:30 एएम पर, फिर उसके बाद रीजनिंग है 3 पीएम,
रीजनिंग थ्री
साढ़े पाँच।
फिर मैथ्स है दोस्तों 5:30 पीएम। तो ये आपके सामने टाइम हो गया, आप लोगों ने देख लिया। ये repeaters batch. Now the foundation batch, इसको देख ले रहे हैं दोस्तों। सभी बच्चे टाइमिंग को ध्यान से समझना, ठीक है। सबसे पहले
जी जी
जी,
सबसे पहले जीए है दोस्तों 10 एएम, उसके बाद मैथ्स है दोस्तों 11:30 AM। उसके बाद दोस्तों इंग्लिश है 2 पीएम और उसके बाद रीजनिंग है 6 पीएम। ठीक है, ये है आप सब लोगों की टाइमिंग दोस्तों, ध्यान से देख लीजिए। सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है मैंने आपको ये बता दिया। फिर भी कोई दिक्कत आती है कि सर ये दिक्कत आती है, आप सब लोग कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, कमेंट बॉक्स पे लिखकर आप टैग कर दीजिएगा कि हाँ विशाल सर ये दिक्कत आ रही है, अरुण सर ये दिक्कत आ रही है। हम आपको स्पेसिफिकली देखकर उसको लेकर वीडियो बना देंगे, आपको सोल्यूशन दे देंगे, उसकी चिंता बिल्कुल मत करिएगा। लेकिन ये मौका अभी आपके पास है 20% ऑफ का भी और 2 महीने एक्स्ट्रा का भी, इस मौके का फायदा उठा लीजिए। ये Repeater बैच किसी को हमने कभी पहले नहीं बोला लाएंगे, लेकिन आप सब लोगों ने जब बोला कि सर हमें जरूरत है, तो जो लोग ऑलरेडी सब्सक्रिप्शन ले चुके थे हमने कहा ठीक है लेकर आते हैं। इसी तरीके से आप भी आइए, आगे आकर आप अगर कहते हैं कि सर मुझे स्पेसिफिकली एक मॉक पेपर के लिए हमें कुछ चाहिए या किसी के लिए भी एक्स वाई जेड किसी भी सब्जेक्ट में, तो आप टीचर से कहिए। मैं स्पेसिफिकली वादा करता हूं हम सारे लोग जहां जहां आपको दिक्कत आएगी वहां आपके साथ खड़े रहेंगे, उस प्रकार की क्लासेस लाते रहेंगे। ठीक है, तो जुड़िए दोस्तों आज ही हमारे साथ, और सिलेक्शन इस साल लेना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, है ना। Wish you all the best दोस्तों, थैंक यू.